Asian Games और Commonwealth Games में गोल्ड मेडल जीत चुकी पहलवान Vinesh Phogat ने अपना Arjun Award और Khel Ratna Award वापस कर दिया है। भारतीय कुश्ती संघ WFI के पूर्व अध्यक्ष Brij Bhushan Sharan Singh के खिलाफ विरोध कर रही Vinesh ने कुछ दिन पहले ही अवार्ड लौटाने का ऐलान किया था। 30 दिसंबर को Vinesh अपना अवार्ड लौटाने प्रधानमंत्री कार्यालय यानी पीएमओ जा रही थी, लेकिन पुलिस ने उन्हें रास्ते में ही रोक लिया। इसके बाद उन्होंने अपने अवार्ड को कर्तव्य पथ के बैरिकेड्स के पास रख दिया, जिसे पुलिस ने अपनी कस्टडी में ले लिया। अवार्ड लौटाने के दौरान Vinesh के समर्थन में कई लोग भी वहां थे। एक वीडियो सामने आया है जिसमें Vinesh की पुलिस वालों के साथ बहस हो रही है। Vinesh पुलिस को कहती हैं कि अगर रोकना है तो उनके अवार्ड को वे लोग पीएमओ तक पहुंचा दें। वर्ल्ड चैंपियनशिप मेडलिस्ट Vinesh को साल 2016 में Arjun Award से सम्मानित किया गया था। साल 2020 में उन्हें मेजर ध्यानचंद Khel Ratna Award मिला था। लेकिन अब जब उन्होंने अपना अवार्ड लौटा दिया है तो इस घटना को लेकर पहलवान Bajrang Punia ने अपने सोशल मीडिया एक्स अकाउंट पर एक वीडियो पोस्ट करते हुए लिखा, ये दिन किसी खिलाड़ी के जीवन में ना आए। देश की इस महिला पहलवान सबसे बुरे दौर से गुजर रही हैं। उधर Vinesh Phogat के अवार्ड लौटाने पर Rahul Gandhi ने PM Modi पर निशाना साधा है। उन्होंने 31 दिसंबर की सुबह अपने एक्स अकाउंट पर पोस्ट कर कहा, देश की हर बेटी के लिए आत्मसम्मान पहले है, अन्य कोई भी पदक या सम्मान उसके बाद। आज क्या एक घोषित बाहुबली से मिलने वाले राजनीतिक फायदे की कीमत इन बहादुर बेटियों के आंसुओं से अधिक हो गई? प्रधानमंत्री राष्ट्र का अभिभावक होता है, उसकी ऐसी निष्ठुरता देख पीड़ा होती है। बता दूं कि इससे पहले Vinesh Phogat ने 26 दिसंबर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एक खुला पत्र लिखा था, जिसमें उन्होंने अवार्ड लौटाने की बात कही थी। पत्र में Vinesh ने लिखा था कि उन्हें मिले मेजर ध्यानचंद Khel Ratna और Arjun Award का अब उनकी जिंदगी में कोई मतलब नहीं रह गया है। Vinesh ने लिखा था कि हर महिला सम्मान से जिंदगी जीना चाहती है, इसलिए वो अपना अवार्ड वापस करना चाहती हैं ताकि सम्मान से जीने की राह में ये अवार्ड उनके ऊपर बोझ न बन सकें। Vinesh Phogat, Sakshi Malik और Bajrang Punia जैसे तमाम पहलवान संजय सिंह को WFI का नया अध्यक्ष बनाने के फैसले से नाराज थे। दरअसल पहलवानों ने WFI के पूर्व प्रमुख Brij Bhushan Sharan Singh पर महिला पहलवानों का यौन उत्पीड़न करने का आरोप लगाया है, जिसके बाद हुए चुनावों में संजय को WFI अध्यक्ष बनाया गया। हालांकि पहलवानों की तरफ से विरोध उठने के बाद खेल मंत्रालय ने एक अलग फैसले में संविधान के प्रावधानों का पालन नहीं करने के लिए WFI की नवनिर्वाचित बॉडी को निलंबित कर दिया था। इसके बाद भारतीय ओलंपिक संघ ने WFI को चलाने के लिए एक 3 सदस्यीय पैनल गठित किया। भूपेंद्र सिंह बाजवा इस समिति के चेयरमैन हैं। एम एम सौम्या और मंजुषा कंवर इस कमेटी के दो अन्य सदस्य हैं। ये कमेटी WFI का प्रबंधन करेगी, जिसमें खिलाड़ियों का चयन, टूर्नामेंट का आयोजन और सुपरविजन, बैंक अकाउंट की हैंडलिंग जैसे काम शामिल हैं। आपके लिए खबर लिखी थी मेरे साथी आर्यन ने। मेरा नाम उपासना है और आप जुड़े रहिए The Lallantop के साथ। शुक्रिया।